नमस्कार दूस्तों तो चलिए हम लोग बात करें थे उत्तर्पधेश सामान गयान के बारे में तो इसमें हम लोगों ने बात की थी आठावा चेप्टर था हमारा सिचाई एवं सिचाई परियोजना है अब इसमें बात करेंगे जलवायू के बारे में याद रखिए आपके आठ्मों चेप्टर उत्तर प्रदेश सामान ग्यान के नाम से जो फिली लिष्ट सूचिए उसी में डले हुए इसमें जलवाईू उत्तर प्रदेश की जलवाईू उष्ण कटी बन दिये और मान सुनी है याद रखना है कई बार पूचा जाता है कि उत्तर प्रदेश की जलवाईू कैसी किस तरह गी है तो उष्ण कटी बन दिये और मान सुनी धरातलिये विसमताओं और समुद तल से दूरी इस्थल खंड की मुचाई समुद से उचाई आधी के कारण जलवाईव में बदलाव आ जाता है राज में औसत ताबमान जन्वरी में बारे दिसमलो पचास्थ डिगरी सेंटीगेट से 17.50 डिगरी सेंटीगेट रहता है जब कि मई जून में यह 27.5 से 49 डिगरी सेंटीगेट तक हो जाता है फूर्व से पश्चिम की तरफ बरसा कम होती है याद रखना फूर्व से फश्चिम की तरब वर्सा कम होती है राज में लगबग 90-30 वर्सा दश्चिड फश्चिम मानसुन के दौरान होती है जो जून से सेप्टमबर तक होती है वर्सा के महिने में राज के पूर्वे हिस्से में बाड एक आवती समस्या है जिससे फसल, जन जीवन, संपत्ती का भारी नुकसान पहुंचता है मानसुन की लगातार विफ़ताओं के फईडाम सुरूफ सूखा पड़ता है तथा फसल का नुकसान होता है उत्तर का प्रवर्तिय भाग हिमाच्छादित रहता है सीथ काल में कडाके की ठंड पड़ती है तथा कुछ भागों में हिमपाद भी होता है रित्तू बात करते हैं रित्तू के बारे में तो सामानता उत्तर विदेश में तीन रित्तू होती है कौन कुन सी, सीत रितू, रियापकी ग्रीसम रितू, बरसा रितू तो सबसे पहले बाग करते हैं हम लोग सीत रितू के बारे में सीत रितू नवंबर माल से स्तुरू होती है जबकि पश्चमोत्तर भारत उच्छ भारत की पेटी भार की पेटी के प्रभाव में आ जाता है जन्वरी में सरवादिक ठंड महीना होता है ठंड का महीना है स्वक्ष आकास सोहाना मौसम निम्न ताब एबं आदिता अधिक मौसमी ताबंतर और मंदच चलने वाली उत्तरी पश्चमी पावने इस रितू की वेसेचता है ताबमान की बात करें सीत रितू में तो उत्तर फिदेश में सीत रितू में ताबमान उत्तर से दच्छड की तरफ बढ़ता है फिदेश के दच्छडी पठारी एवं पहाडी एवं पठारी भाग में सीत रितु में सरवादिक औसत अधिक्तम ताबमान 28.3 cm होता है औसतन निउनतम ताबमान 13.3 cm रहता है फिदेश के परवतिय च्छड और फष्टमी मेदान भागों में औसत अधिक्तम ताबमान 11.7 cm रहता है फष्टमी मेदान च्छड में समांतर ताबांतर सरवादिक और पूरवी मेदानी च्छड में ताबांतर सबसे कम रहता है फरिवरी में ताबमान बढ़ जाता है हवाएं सीतरितु में हवाएं इस्थल से चलती है अतासुस होती है जिनसे बरसा प्राप्त नहीं होती है दिसंबर एवं जनवरी माय में कभी पाला पड़ता है तता सुर्वियो देर के पूरो और बाद में दो तीन घंटे घना कोहरा चा जाय करता है फरवरीती है छितरों में हिमपात होता है सीतरितु में बरसा की बात कहने तो जनवरी फरवरी मास में भूमद्द साकरी ये छेत्रों में उपन होने वाले चक्कवात, इरान, अफगानिस्तान, पाकार, पाकिस्तान, पंजाब, भार्याणा होते हुए पश्चमी उतरपिदेश में पिर्वेश कर मौसम में अचानक परिवतन ला दिते हैं कभी-कभी इन चक्कवातों की एक साखा फारस की खाड़ी तथा अरब सागर से होती भी यहां तक पहुँच जाती है इनके दोआरा पश्चमी उतरपिदेश में 10 सेंटीमिटर तक बरसा हो जाती है यह बरसा रवी की फसल के लिए विसेश लाबदायक होती है इस रितू में आने वाले चक्कवातों की संक्या 3 से 5 तक होती है कभी-कभी चक्कवातों के साथ ओलों की भी बरसा होती है सीद कालीन चक्कवातों का उतरपिदेश के उतरी इपश्चमी चेत्रों में 7 से 10 सेंटीमिटर तक बरसा हो जाती है सबसे कम बर्षा उत्तर पिदेश के दच्छडी पठारी पिदेश के जहांसी जालोन हमीरपुर बांदा ललेतपुर जिलों में 5-7.5 सेंटीमेटर तक होती है मैदानी चेत्रों में बर्षा 7.5 से 10 सेंटीमेटर तक अंकित की जाती है अपनी दूसरी रितु है ग्रीश में रितु उत्तर पिदेश में ग्रीश में रितु मार्च से प्यारम होकर मद्द जून तक रहती है मार्च से नेंतर तामान में विद्धी होती जाती है मैई में तामान सरबादिक हो जाता है इस मास में जुल्चा देने वाली भैंकर यह आस हैनी ये गर्मी पढ़ती है मई की भाती जून में भी ताबमान उच्छी रहता है इस रुतू में देश में औसत अधिक्तम प्रदेश में औसत अधिक्तम ताबमान आपका 36 डिगरी सेंटिगेट से 49 डिगरी सेंटिगेट तक तथा ओसन निउन्तम ताबमान 21 डिगरी सेंटिगेट से 23 डिगरी सेंटिगेट तक रहता है कई नगरों में ताबमान 40 से 46 डिगरी सेंटिगेट तक पहुँच जाता है इन नंगरों में आप कानपूर है, लावादे लगन वुए, आगरा है, अरही है उत्तर पिदेश के बुंदेलगंट छेत में सरवाधिक औसत तामान पाया जाता है क्योंबिए यह छेत करक रेका के अतिने गट है उत्तरी पर्षमी उत्तरपिदेश में तामान कम पाया जाता है लबबक सभी छेत्रों में तामानतर 14 डिग्री सेंटीगेट तक रहता है बात करते हैं हवायों की तो हवायें उत्तरपिदेश में माय माय में तामान अधिक होने के कारण बायू भार में कमी हो जाती है उसी समय उत्तरी फश्वी भारत की निम्नतम बायू भार की पेटी उत्तर पिदेश के निकट इस्तित होती है बायू भार की नियंतर तीब गती से कम होने के फलतरू हवाएं तीब गती से चलने लगती है ग्रीस में रितू में 20 रोक से मई और जून में फश्यमी हवाय तीब गती से चलती है इन्हें लू कहते हैं लू फराता काल 10 बजे से साम 5 बजे तक चलती है यह अतेंत गरम और सरीज जोलसाने वाली अतेंत सुक्स हवाय होती है कभी कभी इन सुस्क हवायों से समुदायक हवाय मिल जाती है जिसके कारण 100 से 115 किलोमीटर पिती घंटे की गते से चलने वाले तूफान तथा आनिया जन्म लेती है यह धूल भरी होती है इनका गती इतना देख होता है कि इनके द्वारा बेक्ष तक भड़ जाते हैं पईडाम सुरूप मैदानी चेत्रों में बरसा होती है इस बरसा से जुल साने वाली गर्मी में रहात मिलती है ग्रिस्म कालीन बरसा के साथ साथ कभी ओले भी आ जाते हैं बरसा का वस्तन 10 से संटीमेटर से 25 संटीमेटर तक रहता है बरसा की मातरा सरवादिक परवतिय के चेत्रों में फिर मैदानी और फिर बुंदेल खंड शेत्मे राथ होती है अब बात करते हैं बरसा रितू उत्तर प्रिदेश में बरसा रितू फैरम जून से पैरम जून के तीसरे या चौत्रे सप्ताय से होती है जबकि दच्छिडी मांसून हवाएं का प्रवेस होता है बंगाल की खाड़ी का मांसू बिहार राज के मैदानी भागों में होता हुआ उत्तरप्रदेश के पूर्वी भाग में प्रवेस करता है इसे पूरबा कहते हैं फित्ममानसुनई वर्सा जून के अंतिम सत्य होती है, जुलाई टथा अगस्त माय में सबसे अधिक वर्सा होती है, वर्सा के कारण जुलाई और अगस्त माय का तामान जून की अफपेक्षा काफी कम हो जाता है। इन दिनों बरसा नहीं होती है और आकास सौप्च रहता है तामान भी बढ़ जाता है लेकिन हर दिशा में तामान मई जून माय से कम ही रहता है सेप्टमबर में बरसा की मात्रा नियंतर कम होती रहती है तथा बरसा के दिनों में मध्य होती भी बढ़ती जाती है इसलिए सेटमबर माय में तामान अधिक हो जाता है पिदेश में ओसतन तामान 32 डिगरी सेंटिगेट से 34 डिगरी सेंटिगेट तक और ओसर नियूंतम तामान 25 डिगरी सेंटिगेट से तक 25 degree centigrade तक पाया जाता है इस रितू में पश्चमी उत्तर पिदेश में तामान कुछ अधिक पाया जाता है हवाओं की बात करें तो वर्षाई हवाएं तक बगाली की खाड़ी के मान्सून से वर्षा होती है क्योंकि ये हवाओं जब उत्तर की तरफ बढ़ती है तो हमालाय की उचपर्व सेंखेलाओं को पान नहीं कर पाती है और हिमालाई की सिंखलाओं के सारे सारे गंगा के मैदानी भाग में पश्टिमी भागों की और अग्जसा होती है चुकि यह मानसुन साखा उत्तर पेदेस में दच्छिन पूर्ट से फिरवेश करती है अता यहां पूर्वी एवं दच्छिडी पूर्वी हवा के चक्तिपात भी चलते हैं जिसके द्वारा राज्ज में परयाप्त बरसा होती है बात करते हैं अरब सागर की मानसुन हवाओं की तो अरब सागर की मानसुन हवाओं की उत्तरी साखा गुजरात कच से होकर उत्तर पुर्वी की और बढ़ती हुई पंजाब तक पहुच जाती है इन मांसून हवाओं के दोरह नाममात्य की बरसा होती है इस मांसून का उत्तरपिदेश के किसी चेत पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है लेकिन इस मांसून की उत्तरी साका जब उड़ी सातर से उत्पन चकवा से दच्छडी फठारी भाग में मिलती है परियाप्त वर्षा हो जाती है वर्षा की विवरण की बात करें हम लोग तो उत्तर पिदेश में वर्षा का विवरण बड़ा ही आसान पूर्वी मेदान छित में 112 सेंटीमीटर मदबलती मेदानी छित्रों में 94 सेंटीमीटर पश्चिमी मेदानी छित्रों में 84 सेंटीमीटर और दच्छडी पठारी छेत्रों में 91 cm अंकित की जाती है इसका कारण वर्साफ का मांसून पर निर्भर होना है चुकि हवाएं हेमालय परवद के साथ चलती है इसलिए जो इस्थान हेमालय परवद के समीब है वहाँ अपेक्ष्या करत अधिक वर्सा होती है जबकि उन्य स्थानों पर वर्सा कम होती है जो हेमालय से दूर है साथ ही जयो जयो यह मांसून परवद के पश्टमी भाग की और चलता है वर्सा की मात्रा भी कम होती जाती है क्योंकि यह नमी वाले सिरोतों से दूर हो जाता है उत्तर पिदेश की संपूर्ण वर्सा का 75-85 पितिसत भाग वर्सा रितूं में बंगाल की खाड़ी की मानसून से प्राप्त होता है याद रखिए संपूर्ण वर्सा का लगवक 60-30 पितिसत भाग जुलाई और अगस्त माय में होता है सेप्टम्बर में वर्सा की मात्रा घटती जाती है और वर्सा रहत दिनों की अंत्रावधी भी बढ़ जाती है सेप्टम्बर के अंत्र तक तक था ओक्टूबर में मानसून लोटना फ्यारम करती था है इन दिनों आका स्वक्छेवम सुहाना होता है पिदेश में मांजून द्वारा वर्सा विस्वास जनक नहीं होती है किसी भी वर्स किनी किनी छित्रों में इतनी अधिक वर्सा हो जाती है कि बहेंकर बाड आ जाती है और कभी कभी इतनी कम वर्सा होती है कि खरीब की फसलें खेतों में ही वरबाद हो जाती है बरसा की आनीमेत्ता पिदेश के विभिन चित्रों में लग लगे उत्तर पिदेश के पूर्व जिलों में बलिया गाजी पुरुवरार सी जौनपूर आजमगड़ में बरसा की आनीमेत्ता 16-17 मद्यबरती उत्तर पिदेश में 18-20 पिदेश में 20-22 यो दचिड के पथारी पिदेश में 23-24 पिदेश में बरसा का सरूफ मुक्रूफ से मानसुनिय है परंतूइय बरसा परवतिय चक्वातिय एभ Employee में होती है परवतिय बरसा उस समय होती है जब मांसुनी हवाय, के मालप पर्वत को पहर करने के पिरयास में ऊपर उठ जाती है। और सीतल होकर फिदेश में बरसा कर देती हैं। जबकि चक्कवाती ये बरसा अधिकतर चक्कवातों और तूफानों के कारण होती है। ये चक्वात इस्थानिय ताफांतर के कारण उत्पन होते हैं, तथा जल को कैंदी वूत कर वर्सा के रूम में बर्स पढ़ते हैं। संबहिनी वर्सा पदेश में इस्थानिय रूम से उत्पन गर्मी के कारण होती हैं, जो की मुख वसंत अथवा पत जड़ रितू में होती हैं। बात करते हैं उत्तर पदेश के जलवाईव के देश के बारे में। यहां भी उत्तर पदेश के जलवाईव विभाग बर्सा के वितरन के आदार पर ही विभाजित किये गए। तो बात करते हैं आद एवं उश्न पदेश। इस पदेश में उत्तरी मुरादावाद बिजनौर, फरेली वहराईच, रामपूर, पीलीवीद, लखेमपूर, गौंडा वस्ती, गुरखपूर, देवरिया उत्तरी सायजापूर, सीतापूर, वारावन की फैजाबाद आजमगड, बलिया गाजीपूर, देवरिया जौन पूरु, वराणरसी, मेजडी जिलो, जिले संबावित हैं, इसमें संबल लेत हैं, इस पिदेश को दो उपव्ववःबागों में विभाजित किया जा सकता है, पूर्भी उत्तर पिदेश, वह तराईच, तुछ बात करते हैं, वह पूर्भी उत्तर पिदेश के मीं, इस वर्षा का उसत है सौसित 120 सेंटीमीटर तर इस पेदेश में पूर्व से वच्चिम की तरफ वर्षा की मात्रा कम होती जाती है वराड़सी और इलाबाद में वर्षा किरमसा 103.8 सेंटीमीटर और 96.6 सेंटीमीटर है इस छेत पर सीत काली चकवातों का कोई पिरभाव नहीं है तराइन चेत इस चेत में विजनोर उत्तरी मुरादाबाद रामपूर बरेली पीलिवीत लखिमपुर वहराइक गॉंड़ावस्ती गुरगपूर उदेवरिया सामल लें इस चेत में वार्षिक वर्षा का उसतन 120 सेंटीमीटर से 150 सेंटीमीटर है जनवरी का उसतामान 18 सें बन गए हैं जहां मलेरिया और फाइलेरिया रोगों का फिक्व अधिक रहता है बात करते हैं आंगे साधारन आद्ध और उष्ण पिदेश उत्तर पिदेश के मदवर्थी मैदान पश्वी मैदान और बुंदेलकंड के पठारी और पहाडी छित में साधारन वर्सा 50 से 100 संट दिमीटेर के मदव वती है बरसा की आसमांता को आधार मानकर इस चेत को तीन ओब विभागों में विभाजित की आ जा सकता है कौन-कौन से आपका मदवर्थी मैदान चेत पश्वी मैदानी चेत और फिर बुंदेलकंड के पठारी और पहाडी चेत तो सबसे पहले बात कर इस छेत में आपका दच्छिडी सांजापूर, फरुकाबाद, हर्दोई, कानपूर, उन्नाव, लकनव, सुल्दानपूर, रायबरेली, फतेपूर, फिताबगर्ड और उत्री, इलावाद, आदी जिले सामिले, इस छेत में ग्रिसमी रितू में कड़ी घर्मी पड़ती है, तता तामान, चवारीश डिगरी सेंटीगेट के आसपास रहता है, ग्रीश रितू में तेज हमाये चलती है, सीत रितू में सुस्क एबं ठंडी रहती है, यहां जनवरी का ओसत तामान, 15-16 सेंटीमीटर तक रहता है, सीत रूतू में कभी-कभी पाला भी पड़ जाता है, यहां बार्सिक बर्सा का ओसतन 80-100 सेंटीमीटर तक रहता है, कानपूर फरुकाबाद एटाबा की बर्सा का ओसतन 85 सेंटीमीटर, 89.2 सेंटीमीटर, 18.8 सेंटीमीटर होता है, ठीक है? फिर आपका पश्चमी मैदान, पश्चमी मैदानी छेत, इस छेत में सहरानपूर, मुझफर नगर, मेरट, गाजियाबाद, मुरादाबाद, कदच्छडी, पश्चमीबाद, वुलंद सहर, वदायू, अलीगर, इटा मत्रा, आगरा मैनपूरी, आदी जिले सामेल हैं इसम ग्रीसम रितू में इस छेत के उतरी बाग में तामान कम रहेता है, दजचडी बाग में तामान अधिक पाए जाते हैं, वरसा परवती ये छेतुरों के निकट बागों में, अधिक और दजचडी पस्चिमी बागों में कम होती हैं आहागरा में बरसा का ओसक 65 cm और मेर्ट में 80 cm तक वारसिक होती है ठीक है फिर आपका बुंदेलखंड का पठारी पहाड़ी इवन पठारी चे इस छेत में आपका इटावा का दच्छनी भाग जालोन हमीरवूर बांदा जहांसी ललितपुर जिले आते हैं यहां सीतर रितू में तावमान आपका 18 cm से 19 cm तक रहता है और ग्रीजिसन रितू में 40 से 45 cm तक पहुच जाता है 1987 में बांदा को उच्छतम तावमान 49 cm रहा था वर्सा की मातरा फूर्ष रे फच्छिम की तरह घटती जाती है बांदा की बार्सिक वर्सा का उस्तन 104 cm जालोन 81 cm और जहांसी का 90 cm है ठीक है अब बात कर लेते हैं पिदेश पर जलवाईू का प्रिवारा पिदेश में पाई जाने वाली जलवाईू की विविन विश्षिताओं और पिदेश के निवासियों के आरते एवन सामाजी जीवन को काफी हद तक प्रभावित किया है फिदेश में होने वाली वर्सा, मानसुनी वर्सा, किर्सी के लिए मुख आलधार का करती है वर्सा की अनियमेता अत्वा उसका अभाव किर्सी को नश्ट करता है यह साथी देश एवं किर्सकों के आतिक एवं सामयजिक जीवन को विपुरी तर प्रवावित करता है फिदेश में बर्सा केवल तीन-चार माहे तक होती है तथा वर्स का सिजवाक सुस्क्र ही रहता है फैल स्वरूप क्रिसी के लिए सिचाई का सहारा लेना पड़ता है जबकि गास का पूर्टा अभाव रहता है इसे पसुपालन को काफी हतोसायत होना पड़ता है वर्सा की अ आनिश्चिस्ता और भी गंबीर होती है किसी वर्स-बर्सा कम हो जाने के कारण सूखा पड़ जाता है तो किसी वर्स अधिक वर्सा के कारण बाड़ें आ जाती है तथा फसलों को काफी छदी पौंचती है फिदेश के ग्रिसम काली नतावमान सामनता अधिक हो तो होते ही हैं, लेकिन उनके अचानक बढ़ जाने के कारण फसलें भी जल्दी ही पक जाती हैं, जिससे भी घटिया किस्मिकी बन जाती हैं, लेकिन सीतकाल में ऐसा नहीं है क्योंकि उस समय तामन बहुत अधिक नीचे नहीं गरता, जिससे फसलों को बढ़ने पकने के लिए दिख समय मिल जाता है, साथ ही पिदेश के परवधिये छित्रों को छोड़कर अर्थिकान्स भागों में पाला और कुहरा भी कम पड़ता है, जिससे यहां पर सीतोस्ट कटी बंद में उत्पन की जाने वाली फसलें पैदा की जाती हैं, पिदेश में जल्वाई की आनिश् पिदेश के उत्तरी एवन पूर्वी छित्रों में जहां व्यक्ष बहुतायात से मिल जाते हैं, वह फश्चीन भागों में या अप्यक्षा के काफी कम पाए जाते हैं, आगे बात करते हैं मेलोग, उत्तर पिदेश की जल्वाई उश्न कटी बन दिये तथा मांसूनी है, राज में उस्तन ताममान 12.50 डिगरी सेंटीगेट से 17.50 सेंटीगेट है या दरबनाएं, तो राज में लगवग 90-30 बरसा आपकी 10-60 परस्ची में मांसून के द्वारा होती हैं, सीत काल में कडाके की ठंड परती हैं, सीत रितु में नवंबर मास से सुरू होती हैं, पिद परस्तन नियूंतन ताममान आपका 13.50 डिगरी सेंटीगेट रहता है, दिसंबर एवं जन्वरी माहे में कभी-कभी पाला पड़ता है, वर्सा रभी की फसल के लिए विसेश लाबदायक रहती है, मैदानी छेत्रों में वर्सा की मात्रा 7.5 से 10 सेंटीमीटर तक अंकित की जाती है, मई में ताममान यूपी का सबसे अधिक रहता है, कई नेगरों में ताममान 40 से 46 डिगरी तक पहुँच जाता है, उत्तर पिदेश में वर्सा का वितरन बड़ा ही आसमान है, संपूर्ण वर्सा का लगवक 60 पिदी से भाग जुलाई अगस्त माय में प्राप्त हो जाती है, उपरवर्ती वर्सा उस समय होती है, जम वानसुनी हवाएं हिमालय परवत को पार करने का प्रियास में उपर उठती जाती है, पूर्वी उत्तर पिदेश चित में उत्तर सायजापूर, सीतापूर, वारावंकी फैजाबाद आजमगर, वलिया, गाजीपूर, पूर्जली समलेत है, बुंदेलकंड की पठारी पहाडी छेत्रों में टावा का दच्छडी वाग, जालोन हमीरपूर बादाजहासी, ललित पूर्जली समलेत है, पिदेश में बर्सा केवल 3-4 माहे तक होती है, तथा बर्स का सिस बाग सुस्क रहता है, किसी बर्स बर्सा कम हो जाने के कारण सूखा पड़ जाता है, तो किसी बर्स अधिक बर्सा के कारण बाड़ा जाती है, ठीक है, तो ये था हमारा उत्तर पिदेश की जलवायू, अब इसते समंदीत आपके जो फिसन है, उन्हें भी देख लीते हैं, जितने भी फिसन होंगे, सीत पहला कुश कुशन नमर दूतरा है, बर्सा रितु में उत्तर पिदेश में कितने बर्स पिथीसत बर्सा होती है, तो याद रखना है, तो याद रखना है, दो, ठीक है? Q4 उत्तर पेदेश में बरसा मुक्ता किस मान्सून से होती है तो याद रखना है दस छिट पश्चे Q5 उत्तर पेदेश में सरवादिक बरसा बला छित कौन सा है तो याद रखना 5 4 का उत्तर पेदेश में बरसा मुक्ता किस मान्सून से होती है तो बंगाल की खाड़ी से होती इसमें चार में A है ठीक है याद रखी ठीक है और उत्तर पेदेश में सरवादिक बरसा वाला छेत कौन सा है तो इसमें होगा आपका तराई छेत ठीक है चार का A, तीन का है B, ठीक है और पांच का क्या है D Question number 6 सबसे कम गर्मी कहा होती है तो याद रखना है वरे ली में C option है Question number 6 सबसे कम बरसा वाला चेत कौन सा है तो याद रखना है फष्चिमी गंगा मैदान बी ओप्सन है, question number 9, उत्तर पिदेश में सब से कम बर्सा होती है, कहा होती है, तो आपको बता दिना है, मतुराब है, ठीक, उत्तर पिदेश में सब से कम बर्सा होती है, मतुराब है, question number 10, उत्तर पिदेश की जलवाईवने मिलकित में से किस पिकार किये, तो याद रखना है ओष्ण कटी बन दी है, मान सुनी, ठीक है, कई बार पूछा लेता है टारिक्ट, 11 कुश्चन है, राज में जनवरी में औस्तन तामान कितना रहता है, तो याद रखे, 12.50 डिगरी सेंटिगेट से, 17.50 डिगरी सेंटिगेट तब, कुश्चन नमबर 12, उत्तर पिदेश में कितनी रितु में होती है, तो आपको याद है, तीन रितु में होती है, कुश्चन नमबर आपका है, कौन सब 13, से रितु कब से शुरू होती है, तो आपको बता देना है, नवंबर से, कब से नवंबर से, कुश्चे नमबर 14 पिदेश में सबसे अधिक तामान कब होता है तो याद रखना मई में कुश्चे नमबर 15 चक वातिय वर्षा क्यों होती है तो याद रखिए चक वात्तों अत्वा तूखानों के कारण कुश्चे नमबर 16 पश्चमी में चेत में सीत रितू में तामान कितना रहता है तो आपको याद रखना है बी दस बारे दसम लो सॉरी बारा डिगरी सेंटिगेट से चौदा डिगरी सेंटिगेट था बी ओप्शन है तो ये था आपका जल वायू से संबंदित चेप्टर आँगे बात करेंगे हम लोग बन संपदा से संबंदित बनों से संबंदित